कि तॉपिक ता नाम है कि एफ पैप और रोटीशन है हमें यह देखना है कि जब अपने एक्सिस पर मूव करती है रोटेट करती है तो ग्रैविटी में क्या एफेक्ट आता है ठीक है यह अर्थ एक्सिस कि यह रही है रोटेट कितनी विलॉफिती से ओमेगा कि अर्थ अर्थ के सरफेस पर कहीं भी हम हो सकते हैं यहां है माल दीजिए लिए तो यहां जो भी वैक्टी है उसका वेट कहां लगेगा तो विद्ग सेंटार्ट जो वेक्ति यहां होगा वह अर्व के साथ साथ ऐसे रोटेट हो रहा होगा यहां से यहां तर फिर वापस आया है जोटा सर्क्ल बना रहा होगा इस छोटे र्जिटीरे अश्मने क्या मालई ली छिफशन साहे तर देख लीजी एक वार अर्फ अपने एकस्सिस पर रोटेट ह हो रही है हम अज्ट के सरफेस पर हैं तो हम भी रोटेट हो और बाद सर्क्ल बनाएगी है हम उस्टोटे सर्क्ल की रेडियस हमने क्या मानि है हमारा वेट कहां लग रहा है कि तो विट्ट्स तो एक दो कॉंपोनेंट क्या होंगे mg cos theta mg science theta इसको नाम दिया O इसको नाम दिया A इस point को नाम दिया B नहां तक आप की सुनिम में आया unknown quantity कौन सी है small r unknown है भाई हमें तो नहीं वालो small r कितना होगा अगर आदमी यहां की जगे यहां आ जाए तो small r change जाएगा यहां आ जाए तो small r chain दो जाएगा तो हम small r को convert करनेंगे capital R radius of earth कैसे करेंगे O से A तक की distance क्या होगी बेचा mg mg तो weight है radius distance क्या होगी radius of earth तो अगर मैं बात करूँ O B A की cos theta क्या होगा O B A में cos theta क्या होता है base upon hypertonus base क्या है small r और hypertonus यहां से यहां तक कितना है radius of earth तो small r क्या आ जाएगा अब तो यह noon quantity हो जाएगी है हमादे लिए कितना चलिया है अब देखते हैं आगे M G कहा लग रहा नीचे इस A point पर जो भी वेक्ती होगा उस पर बाहर की side क्या लगेगा इसको थोड़ा सुन दीजिए washing machine में जब पपले घूंते हैं तो बाहर की तरफ सिपग जाते हैं क्योंकि उनकी बाहर की तरफ कौन खीशता है ऐसे ही अगर हम घूम रहे होंगे एक्सस के राउंड तो हमें भी बाहर की तरफ कौन खीशेगा centifugal force का फॉर्मूला होता है m r omega square r हमारे पास क्या है r e cos theta m r e omega square cos theta कोई दिक्कत तो हम पर कौन-कौन से दो force लग रहे हैं एक centifugal force और एक mg उनके कें बीच में इंगल कितना है है तुइस मैं अ कि कि इनके 20 में इंगल है वळू C- तो दो puis में इसका resultant किसे निखियेगा कि में दो को और हम इनका क्यानी काल में is कि कि रिजल्टेंट पोस इक्वल क्या होगा अंगरू एस्क्वेर एस्क्वेर मतलब एमजी का स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर मतलब एम आर ए ओमेजा स्क्वेर कॉस्ट थीटा का पोल एस्क्वेर एस्क्वेर प्लस बी स्क्वेर आगे प्लस तू ए बी कॉस्ट थीटा तो प्लस तू ए की जगे एम जी बी की जगे और कॉस्ट बनेटी माइनस थीटा यही आएगा एस्क्वेर प्लस बी स्क्वेर प्लस तू ए बी कॉस्ट थीटा अब देखना क्या होगा रिजल्टेंट पोस एप इक्वल अंदर रूम यह क्या हो जाएगा प्लस ए क्या हो जाएगा एम स्क्वेर आरी स्क्वेर उमेगा पावर पोस कॉस्क्वेर फीटा माइनस क्यूँ कॉस बनेती माइनस थीटा होता है माइनस कॉस ते तो आगी क्या लग गया माइन क्या आएगा तू एम स्क्वेर जी आर इए ओमेगा स्क्वेर को स्क्वेर थीटा है खाया ना गे लाइन क्लियर है आपको कोस बनेती माइनस ख्रीटा होता है माइनस कोस ख्रीटा माइनस आगे आग 돼 को स क्वेर थी अनतुकर क्या हो गया और स्कुरिटा मिजह रता ऑर बहुत तेज़ घूंबकी है या बहुत स्लो करती बहूल लो कि बताओ दोस्त अपनको लगता है अब घूम रही है मैसूस करते हैं या बन जानी की बहुत कम होती है जब बहुत कम है इसका मतलब ओमेगा बहुत छोटी कॉंटिटी है तो ओमेगा की पावर फोर क्या होगी मैं ऩब है जब कोई कोंटिटी बहुत होती है तो इसके सव स्क्राएं क्यू पावर फोर और बीकम हो जासे है मैंनों व्मेगा है कि अज़िए कि तो मेंगा स्वेयर तो जब quantity बहुत छोती हो तो इसकी powers और छोती होती है तो omega power 4 और omega square में से कौन negligible है इस समय इस negligible है इसके comparatively ये क्या है इतनी quantity क्या हो जाएगी निगलेट ठीक क्या बच्चा m square g square minus 2m square g r e omega square cos square theta अब दोनों में हम जब रसकी common देंगे m square g square भाई m square तो common मिली रहता है और g common मिली रहता है हम लेंगे g square common तो क्या होगा यहाँ g से divide बचाएगी बच्चा बच्चा लेंगे लेंगे क्या लबेका लगल कर दो एंग। तो एम स्क्वेर जी स्क्वेर क्या मिलेगा हमें कॉमन कॉमन मिल गया तो क्या वच्छा वन माइनस तू यह एड़ गया है आड़ी ओमेगा स्क्वेर पॉस स्क्वेर थीटा बाई जी इतना क्लियर हुआ है अब कौन बाहर निकल रहा एंजी हो जाएगा बाहर निकल के अंदर क्या बच्छा वन माइनस तू आड़ी ओमेगा स्क्वेर पॉस स्क्वेर थीटा बाई जी पावर बन बाई टू रिख सकते हैं अशे अब क्या यहां बाईनोमियल लग जाएगी पस्टम वन है सेकेंड तम फ्रेक्शन है और पावर भी फ्रेक्शन है बाईनोमियल लग जाएगी पावर का मल्टिप्लाय होगा यहां तो एम जी वन माइनस वन बाई टू यह लग गई बाईनोमियल तू से तू करक्शन एफ को हम क्या लिखेंगे एम जी डैश जी डैश क्या है चेंज इन ग्रैविटी अगर हम एम जी लग देंगे तो ग्रैविटी में चेंज क्या हुआ हुआ इसलिए हमने एफ को क्या लिखा एम जी डैश इक्वल में एम जी वन माइनस एम से एम कैंसल जी का अंधर मैटिप्लाइ कर दो तो फाइनली जी डैश क्या आजाएगा जी माइनस आर ई उमेगा स्क्वेर पॉस स्क्वेर ठीटा अब बताओ ग्रैविटी में कोई चेंज आया है या नहीं नहीं आया कि ग्रैविटी में चेंज आएगा एंगल की वज़र से जानतों सुनना अगर कोई आदमी आज के नौट पोल पर हैं तो थीटा कितना होगा कि 90 होगा है यह कौन सी लाई होती होते हैं यहां फ्री लाइंटि लाइन होता है जी ड़िकरी लाइन होती इस नौट पोल पर है तो जिस्के डिग्री हुआ है यहां कॉस्च नाइन्टि रखोगे कितना आएगा कॉस्ट 90 क्या होता अरे कॉस्ट 90 दो बता दो या जी लो होता तो जी डैस इक्वल किसके रहेगा जी के 9.8 अब वह आग्मी आ गया एक कुछ अला इन पे तो तीटा कितना रखो गे जी रो गोड़ी वेल्यू बन क्या अभी भी जी डैस 9.8 आए गा मैं से आरी ओमेगा स्क्वेर कम हो जाए तो ग्रैविटी चेंज हो गई इसका मतलब आज के नौट कोल पर ग्रैविटी को 9.8 होती है और एकोटर पॉल पर 9.8 से कुछ कम होती है बुलिए बेचा है क्लियरे बाद यह ताल टेस्ट में नहीं आएगा